हेलो फ्रेंड्स, सिविल स्टैप के यूट्यूब चैनल के ऊपर आपका बहुत बहुत स्वागत। मेरा नाम है अविनाश अग्रवाल और यह है जिज्ञासा वीडियो सीरीज का एक नया वीडियो। जिज्ञासा हमारी daily current affairs based MCQ series है, जिसके माध्यम से आपके सामने ऐसे क्वेश्चन ला रहे हैं जो UPSC Prelims 2020 के अंदर आपको पूछे जा सकते हैं। Hindu, Mint, PIB, Indian Express, PRS, Business Standard, ये इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं। इन्हीं इंपॉर्टेंट सोर्सेज के अंदर से हम UPSC रेलेवेंट आर्टिकल्स चुनते हैं और उन चुने हुए आर्टिकल्स में से क्वेश्चन बना के आपके लिए ला रहे हैं। आपको जिज्ञासा डेली बेसिस पे देखनी चाहिए। न्यूज़पेपर के पांच इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पांच नए क्वेश्चंस के माध्यम से आपको सॉल्व करवा दिए जाते हैं, सिखा दिए जाते हैं, नोट्स बनवा दिए जाते हैं, सच that कि एग्जाम में जो सवाल पैंतीस चालीस सवाल Current Affairs के आने वाले हैं उन सवालों को आप बढ़िया ढंग से टैकल कर सके। सेवनटीन जुलाई की ये जिज्ञासा है, पीछे की सारी जिज्ञासा एज वेल एज आगे की सारी जिज्ञासा आपको देखनी चाहिए। मात्र बीस पच्चीस मिनट का आपका इन्वेस्टमेंट और बहुत सारी नई नई चीजें आपको सिखा दी जाती है। Stay home, stay safe, stay online. आप अपना, अपने फैमिली, अपनी कम्युनिटी सबका ख्याल रखिए, कोरोना को स्प्रेड मत करिए। जो भी तैयारी करनी है घर बैठे करिए, सेफली करिए, सिविल स्टैप के साथ जुड़ के करिए, क्योंकि हमने कई सारे फ्री इनिशिएटिव्स आपके लिए लॉन्च कर रखे हैं। टेन ए एम पे आपको स्थापना वीडियो, टू पी एम पे जिज्ञासा वीडियो, सेवन पी एम पे प्रयास वीडियो, नाइन पी एम पे आपको फटाफट वीडियो मिलने लग रहा है। टेन ए एम स्थापना में GS कॉन्सेप्ट सिखाए जा रहे हैं, उसी कॉन्सेप्ट के बेसिस के ऊपर सेवन पी एम प्रयास में एमसीक्यू सॉल्व करवाए जा रहे हैं एंड नाइन पी एम पे सारी चीजों का रिवीजन फटाफट में करवाया जा रहा है। तो GS के स्टैटिक कॉन्सेप्ट आपको जो है ten A M, seven P M, nine P M पे मिल रहे हैं और जो Current Affairs है एमसीक्यूज के माध्यम से आपको जिज्ञासा थ्रू के मिल रहे हैं। Monday geography, Tuesday environment, Wednesday economy, Thursday history, Friday polity, Saturday को साइंस एंड टेक्नोलॉजी के लेक्चर्स आपको मिल रहे हैं। मंडे एंड थर्सडे को आपको जिज्ञासा टू पॉइंट जीरो मिल रहा है, जिसके अंदर हम आपके साथ इशू एनालिसिस कर रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि आप उन वीडियोस को देख रहे हैं और सारे होमवर्क्स को कर रहे हैं। हमने आपके लिए लॉन्च कर रखा है एक Crash Course जो कि आपको फोर्थ अक्टूबर 2020 के अंदर जो है जीत हासिल करवा सकता है। ये Crash Course बहुत ही ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव प्रोडक्ट है, जिसके अंदर ओनली फोर फोर नाइन नाइन का आपका एक्सपेंस है। ये प्रोडक्ट जो है काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्रीहेंसिव प्रोडक्ट है, क्योंकि इसके अंदर आपको सारी चीज़ें मिल रही है जो आपको एग्जाम क्लियर करने के लिए रिक्वायर्ड है। आपको हर चीज़ का वीडियो मिल रहा है, हर सब्जेक्ट का वीडियो मिल रहा है, हर टॉपिक का वीडियो मिल रहा है, डाउनलोडेबल नोट्स मिलने लग रहे हैं, चैप्टर वाइज टेस्ट मिल रहे हैं, लास्ट ट्वेंटी फाइव ईयर्स का आपको प्रीलिम्स के सॉल्व क्वेश्चन मिलने लग रहे हैं, ताकि आपको समझ में आए कि UPSC किस प्रकार से सवाल पूछती है। ट्वेंटी एट टेस्ट यानी कि दो हज़ार आठ सौ एमसीक्यूज Current Affairs के आपको मिलने लग रहे हैं, हर एक टेस्ट के साथ डाउनलोडेबल सोल्यूशन मिलने लग रहा है, फाइव फुल लेंथ टेस्ट मिलने लग रहे हैं ताकि आप प्रीलिम्स का सिमुलेशन करके देख सके। Ancient, medieval, art and culture, science and technology, environment को पूरा कवर करवाया गया है। ये वो टॉपिक्स है जिसको स्टूडेंट्स के अंदर परेशानी फेस करनी पड़ती है कवर करने के अंदर, उनको भी हमने पूरा करवा रखा है विथ वीडियो विथ नोट, सारी चीजें आपको अवेलेबल है ओनली फोर फोर नाइन नाइन के अंदर। सबसे पहला काम आपको ये करना चाहिए जो है आपको डेमो वीडियोस देखने चाहिए इस Crash Course से रिलेटेड, जो आपको हमारे यूट्यूब के चैनल के ऊपर बड़े आराम से मिल जाएंगे। दूसरा काम आपको ये करना चाहिए कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को क्लिक करके इस Crash Course के अंदर एनरोल कर लेना चाहिए और तेजी के साथ अपनी तैयारी को आगे बढ़ाना चाहिए, ताकि जो है एग्जाम के लिए आप पूरी तरीके से तैयार रह सके। अगर आपको लगता है कि आपका करंट हो चुका है, केवल स्टैटिक ही के अंदर आपको परेशानी हो रही है, डिसओरिएंटेड फील कर रहे हैं, मार्क्स नहीं आ रही है, प्रोडक्टिविटी कम लगने लग रही है, नोट्स पूरे नहीं है, कुछ आधा इधर है कुछ आधा उधर है, इस प्रकार की कोई भी फीलिंग अगर आपके साथ है तो आप वेस्ट मत करिए टाइम। ओनली टू फोर नाइन नाइन के अंदर पूरे स्टैटिक बंडल को हमारे से ले लीजिए।
पूरे वीडियोस, पूरे नोट्स, पूरे टेस्ट सेटिंग से रिलेटेड आपको दे दिए जाएंगे। डेमो वीडियोस आपको देखना चाहिए, लिंक को क्लिक करके आपको देखना चाहिए। 2021 की जहां तक बात रही तो हमने आपके लिए comprehensive and cost effective course को लॉन्च कर रखा है, जिसमें पूरा GS, पूरा सी सेट, पूरा Current Affairs, पूरा टेस्ट सीरीज जो है आपको कवर करवा कर दिया जा रहा है। मात्र पंद्रह हजार रुपए के अंदर 2021 का पूरा Comprehensive Course हमने आपको दिया है। 15,000 ओनली के अंदर आपको इस कोर्स का पूरा डिटेल निकाल कर देखना चाहिए। इस कोर्स का जो एक महीने का टाइम टेबल है th July से लेकर सिक्सटीन्थ अगस्त तक का, वो मैंने आपके सामने रखा है। रिवीजन डेज आपको दिए जाने लग रहे हैं और जिस तारीख को जो वीडियो आपको मिलना चाहिए वो तारीख को आपको वो वीडियोस मिलने लग रहा है। ज्योग्राफी और पॉलिटी से कहानी शुरू हुई है, ऐसे करके हम लोग आगे चलेंगे और सारी चीज़ों को आपको कवर करवा कर देंगे। जो जिज्ञासा में होमवर्क के क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ, कुछ स्टूडेंट्स उन होमवर्क के क्वेश्चन का रेगुलर बेसिस पे जवाब दे रहे हैं। ये स्टूडेंट्स अपनी नॉलेज एक्सपैंड कर रहे हैं। पंद्रह बीस मिनट का इनका इन्वेस्टमेंट है और बहुत सारे होमवर्क के क्वेश्चंस करने की वजह से अगर पांच क्वेश्चन भी होमवर्क के एग्जाम के अंदर आ जाते हैं और उसकी वजह से प्लस टेन मार्क्स आ जाते हैं तो बहुत बड़ी बात हो सकती है, साल बच सकता है, एग्जाम क्लियर हो सकता है। इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप होमवर्क के क्वेश्चंस का जवाब दीजिए। शुभम वागले, आयुष श्रीवास्तव, सचिन श्रीवास्तव, रोहिन ज-, रोहन जगताप, शांतनु बाजपेयी, योगेंद्र कुमार शुक्ला, के दिव्य रंजन, सूरज दुबे, आशुतोष यादव, सौरभ यादव, संतोष वासावा, Kushindra Singh as well as Mandeep Bhadana, Rohit Kumar, Mohammad Zaidi, Kanchan Shakya, Mansi Nagar, Kanika Nirvan as well as Janki Zala, Amarinder Singh, Neetu Rani, Nitika, Nikita Singh, Mansi Sinha, Manish Sinha, I am sorry, Sumit Sheoran as well as Shivam Mahajan. आप सबने बहुत बढ़िया बढ़िया जवाब दिए हैं। आज के भी मेरे जिज्ञासा के होमवर्क के क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। बहुत अच्छा काम आप लोग कर रहे हैं, सारी चीज़ों का आपको पूरा फायदा मिलेगा। Trinity test, CDV, port, fort as well as India Israel agreement on cyber security के बारे में हमारे को बात करनी है। Let us take our discussion ahead. Question number one आपके सामने रखा है। कोई भी इंपॉर्टेंट टर्म है उसको सिविल स्टेप कवर कर रहा है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी का टर्म आपके सामने रखा है। Trinity test and Manhattan project, ये टर्म न्यूज में देखा गया है। तुरंत आंसर कमेंट कर दीजिए कि ये जो टर्म्स न्यूज में देखे गए हैं Trinity test and Manhattan project, ये किस संदर्भ के अंदर, किस कॉन्टेक्स्ट के अंदर न्यूज में देखे गए हैं। Biological warfare, nuclear weaponry, human genome project, telecommunication technology. जो भी आपका आंसर है आप तुरंत आंसर कर दीजिए। One A, one B, one C, one D. मेरे हिसाब से इजी क्वेश्चन है। मेरे हिसाब से अगर आपने पेपर्स को गो थ्रू करा है और ऊपर ऊपर से हेडलाइन केवल पढ़ रखी है तो आपको मालूम रहना चाहिए कि ट्रिनिटी टेस्ट और मैनहट्टन प्रोजेक्ट क्या है। जो भी आपका आंसर उसको आप कमेंट कर देंगे। उम्मीद करता हूं कि आपने आंसर को कमेंट कर दिया है। आंसर आपके सामने रख रहा हूं। आंसर इस क्वेश्चन का है न्यूक्लियर वेपनरी। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इसके ऊपर क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी एग्जिस्ट करती है। उम्मीद करता हूं कि अगर आपका आंसर बी था और आपने नहीं कमेंट करा तो, तो आपने कमेंट कर दिया है। देख लीजिए कि 75 इयर्स हुए हैं इस प्रोजेक्ट, इस, इसकी टेस्टिंग को मोटा मोटी, इसलिए इसके बारे में बात करी जाने लग रही है। 45 के अंदर, 1945 के अंदर।
जो है हमने इसके ऊपर टेस्ट करा था, न्यूक्लियर टेस्ट करा था, अमेरिका वालों ने टेस्ट करा था। तो 55 इयर्स प्लस 20 अगर आप करेंगे तो 75 इयर्स हो चुके हैं, राइट। तो ये जो पहला world's first super bomb loaded with 13 pounds of plutonium को एक्सप्लोर करा गया था न्यू मैक्सिको के डेजर्ट के अंदर। New Mexico United States of America के अंदर एक इलाका है, एक स्टेट है, राइट। और काफ़ी ज़्यादा तबाही मचाई थी उस इलाके के अंदर। लेकिन उस इलाके के अंदर जो टेस्टिंग हुई थी उसके बाद से जो है न्यूक्लियर का जो दौर है, न्यूक्लियर वेपन्स का जो दौर है पूरी दुनिया के अंदर शुरू हो गया। जो सुपर बॉम्ब बनाया गया था उसको निकनेम दिया गया था गैजेट। उसको साइंटिस्ट्स की एक टीम ने बनाया था बड़े ही टॉप सीक्रेट तरीके से न्यू मैक्सिको के अंदर, जो कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के अंदर एक स्टेट है। इस पूरे प्रोजेक्ट का नाम था मैनहट्टन प्रोजेक्ट, राइट। और ये डेवलप करा गया था जर्मनी, जापान, इटली को जो है हराने के लिए, उनके ऊपर जो है एज हासिल करने के लिए इन वर्ल्ड वॉर टू। 75 इयर्स हो चुके हैं इस टेस्ट को जो है हम ट्रिनिटी टेस्ट कहते हैं। एक महीने इस टेस्टिंग के एक महीने बाद जुलाई 16 1945 में टेस्ट हुआ था, उसके एक महीने बाद जापान के ऊपर न्यूक्लियर बॉम्ब गिराए गए थे जिसके अंदर लाखों लोगों की जो है मौत हो गई थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट एक डेवलपमेंट था, बहुत ही खतरनाक डेवलपमेंट था। एल्बर्ट आइंस्टाइन ने एक लेटर लिखा था रूजवेल्ट साहब को, जो कि प्रेसिडेंट थे यूएस के वो टाइम पे, कि उन्होंने कहा था कि जर्मनी जो है डेवलप कर सकती है atomic weapon under Adolf Hitler, तो हमारे को इस खतरे से आगाज रहना चाहिए, हमारे को इस खतरे के बारे में जानकारी रहनी चाहिए। यही सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए यूएस ने secret atomic research undertaking start करी थी, मैनहट्टन प्रोजेक्ट स्टार्ट करा था। पर्ल हार्बर की जो बॉम्बिंग हुई थी जिसके अंदर जापानीज नेवल नेवी नेवी की एयर सर्विस कमांड ने जो है यूएस के ऊपर काफ़ी नुकसान पहुंचाया था, उसके बाद से इस प्रोजेक्ट को काफ़ी ज़्यादा स्पीड अप करा गया था, काफ़ी ज़्यादा एक्सेलरेट करा गया था। And top secret laboratory in Los Alamos के अंदर ओपनहाइमर के लीडरशिप के अंदर जे रॉबर्ट ओपनहाइमर जो कि फिजिक्स के प्रोफेसर थे यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया बर्कली के अंदर, उनकी लीडरशिप के अंदर इस पूरी टेस्टिंग को आगे लेकर गया गया था। ओपनहाइमर साहब को father of the atomic bomb भी कहा जाता है। एटॉमिक बॉम्ब को डेवलप करा गया था और उसके बाद की कहानी तो आप जानते ही हैं। रेपरकशंस बहुत ख़राब थे, हेल्थ कॉन्सिक्वेंसेस बहुत ख़राब थे। टॉप सीक्रेसी मेंटेन रखने के लिए जो न्यू मैक्सिको के रेसिडेंट्स थे उन्हें नहीं बताया गया था कि इस प्रकार की टेस्टिंग होने वाली है, जिसकी वजह से रेडिएशन का काफ़ी बुरा इंपैक्ट वहाँ के लोगों के ऊपर पड़ा। वहाँ पर जो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट थे, सारी चीज़ों के अंदर काफ़ी हमारे को बढ़ोतरी देखने को मिली, लोगों की हेल्थ के ऊपर काफ़ी नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेज हमारे को देखने को मिले। एंड ऑब्वियस सी बात है कि हिरोशिमा और नागासाकी के अंदर जो दो लाख लोगों की जानें गई वो सब इसीलिए गई क्योंकि ये प्रकार की टेस्टिंग को करा गया था। बहुत सारे कंट्रीज़ के पास आज न्यूक्लियर वेपन है, नौ कंट्रीज़ के पास न्यूक्लियर वेपन है, नौ कंट्री का नाम आपके सामने रखा है। इंडिया ने भी न्यूक्लियर टेस्टिंग कर रखी है, इंडिया के पास भी न्यूक्लियर वेपन है। इमेज आपके सामने रखी है, इंडियन एक्सप्रेस का मोस्ट इंपॉर्टेंट लिंक आपके सामने रखा है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक इसलिए है क्योंकि पच्चीस, पचास, पिछहत्तर, सौ साल की सालगिरह अगर कोई भी टॉपिक की होती है तो उसके ऊपर क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, और अगर वो टॉपिक जो है आपके सिलेबस से रिलेटेड है तो आप उसके ऊपर पक्का क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ये बहुत ही शानदार मेंस ऑर्डर हमने आपको प्रोवाइड करा है, इसको आपको प्रिंट आउट करके जी एस वन की फाइल के अंदर लगा के रखना चाहिए और इस प्रकार का क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है क्योंकि वर्ल्ड वॉर्स के बारे में स्ट्रेट अवे हमारे सिलेबस के अंदर मेंशनड है और जो ट्रिनिटी टेस्ट करा गया था उसका डिसाइसिव इम्पैक्ट था वर्ल्ड वॉर के कोर्स के ऊपर, और ना केवल वर्ल्ड वॉर के कोर्स के ऊपर पर जो आगे जो न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन हुआ, न्यूक्लियर वेपन्स डेवलप करे गए, एक प्रकार की आर्म्ड रेस हुई जिसका सबसे बड़ा खतरा सब कॉन्टिनेंट के अंदर है कि चाइना, इंडिया, पाकिस्तान तीनों के पास जो न्यूक्लियर वेपन्स है ही है, और तीनों एक प्रकार से मतलब एटलीस्ट इंडिया के दोनों जो है एक प्रकार से एडवर्सरी कहे जा सकते हैं इन वन सेंस और the other. To that extent आपको ये क्वेश्चन के ऊपर ध्यान देना चाहिए, फोकस रखना चाहिए कि Trinity test was the foundation for the proliferation of nuclear armed countries. इस चीज के ऊपर आपको खास गौर रखना चाहिए। इसी पॉइंट के ऊपर मैं आपको होमवर्क देना चाहूंगा। International atomic energy agency IAEA एक ऐसी एजेंसी है जो इस प्रकार के प्रोलिफरेशन के अगेंस्ट काम करने लग रही है। आपको IAEA के बारे में सारा डिटेल निकाल के रखना चाहिए, क्योंकि अगर क्वेश्चन बना IAEA के ऊपर तो वो क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाने चाहिए। कब एस्टेब्लिश करा गया था, कैसे एस्टेब्लिश करा गया था, क्या काम करता है IAEA, इस प्रकार से सारी जानकारी आप निकालिए IAEA की और उसको कमेंट करिए। ये हो गया पहला होमवर्क। उम्मीद करता हूँ कि आपको क्वेश्चन समझ में आ गया है। ये क्वेश्चन मैंने आपके सामने रखा है ट्रिनिटी टेस्ट मैनहट्टन प्रोजेक्ट के बारे में। अगर एग्जाम के अंदर ये टर्म्स आए तो आपको बेझिझक जो है न्यूक्लियर वेपनरी का आंसर लगा के आना चाहिए। जो मैंने आपको मेन्स फोल्डर दिखाया है उसका आपको पूरा फायदा उठाना चाहिए। सिविल स्टेप आपके साथ रैंक तक चलेगा। पूरा Comprehensive Course हमने आपके लिए लॉन्च कर रखा है, जिज्ञासा 2.0 को लॉन्च कर रखा है आपके लिए, ताकि हम आपको इशू एनालिसिस करके दे सके और पूरा मेंस की भी तैयारी हमने आपकी करवानी शुरू करी है। आपको मजा आ रहा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। Moving ahead to question number two, CDV canine distemper virus वापस न्यूज में है। पुराना Current Affairs का टॉपिक है, इंपॉर्टेंट Current Affairs का टॉपिक है, वापस कवर आपको करवाने लग रहे हैं। CDV is an infection that is found in dogs, lions, tigers and seals. CDV transmits through body fluids and faeces. CDV attacks the respiratory, gastrointestinal and nervous system of the affected animals. तीन स्टेटमेंट दे रखे हैं रिगार्डिंग CDV। आपको बता देना है कि CDV से रिलेटेड जो स्टेटमेंट्स दे रखे हैं उनमें से कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है Current Affairs है, इसके ऊपर क्वेश्चन एक्सपेक्ट करा जा सकता है। कोई भी डिजीज इन न्यूज से रिलेटेड Current Affairs है उसको कवर करवाया जा रहा है। जो भी आपका आंसर है उसको आप लॉक करेंगे, आंसर आपके सामने रखना है। आंसर इस क्वेश्चन का है डी, यानी कि all of the above statements, तीनों के तीनों स्टेटमेंट जो है बराबर स्टेटमेंट्स है, इसीलिए आंसर आपका हो जाता है डी। क्यों न्यूज में है समझ लीजिए। 85 Asiatic lions have died in the first 5 months of 2020। Corona की वजह से ये 85 एशियाटिक लायंस की डेथ को उतना ज़्यादा कवरेज नहीं मिला, उतना ज़्यादा इसके ऊपर शोर शराबा नहीं हो पाया है, लेकिन ये जो न्यूज़ आने लग रही है ये बहुत ही खतरनाक और बहुत ही गंभीर और बहुत ही दुखद न्यूज़ है कि उन एशियाटिक लायंस को जिनको प्रिजर्व करने के अंदर, जिसके नंबर को इंक्रीज करने के अंदर इंडिया ने इतनी मेहनत करी है, ऑब्वियसली गुजरात गवर्नमेंट ने इतनी मेहनत करी है, उन उन लायंस को जो है हम लूज करने लग रहे हैं टू this CDV virus, और इसी को टैकल करने का पूरा पूरा प्रयास जारी है। 1000 डोजेज ऑफ वैक्सीन को भी हमने जो है इंपोर्ट करके मंगवा लिया है ताकि इसको यूज करा जा सके, हमारे लायंस को बचा जा सके। एक नई प्रकार की बीमारी का नाम आपके सामने रखना चाहूंगा, बेबेसियोसिस करके एक बीमारी है जो कि लायंस को अफेक्ट करने लग रही है। तो वायरल एंड प्रोटोजोअल इन्फेक्शन दोनों जो है वो लायंस को अफेक्ट करने लग रहा है। यही सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ministry of environment forest and climate change ने फोर मेंबर कमेटी को बोला कि गिर जाकर देखो, पूरी रिपोर्ट सबमिट करो कि क्या है, क्यों है, कैसे होने लग रहा है, क्या सोल्यूशन निकाला जाना चाहिए। तो वही सारी चीज़ों के ऊपर चर्चा शुरू है। Thirteen hundred doses of pure wax ferret distemper vaccine को पहले भी हमने मंगवाए थे, पहले भी हमने दिया था हमारे लायंस को, और उसी के ऊपर काम शुरू है। सीडीवी के बारे में पूरी जानकारी मैंने आपको दी है। ये एक सीरियस वायरल डिजीज है जो कि respiratory, gastrointestinal and nervous system को अटैक करती है। Lions, tigers, leopards and other wild cats as well as seals को ये अफेक्ट करती है, राइट। इसके अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आपको ये नोट डाउन करनी चाहिए कि जो हाईली कंटेजियस सीडीवी है ये अफेक्ट करती है animals of canine species and transmits through body fluids and faeces. ये दोनों चीजों को आपको नोट डाउन करना चाहिए, राइट। पूरा डिटेल मैंने सीडीवी का आपको यहाँ पर दे रखा है। जहां तक बात रही नई प्रकार की बीमारी का बेबियोसिस के बारे में, तो बेबियोसिस के बारे में पूरी जानकारी दी है। ये रेयर इन्फेक्शियस डिजीज है जो कि प्रोटोजोआन से कॉज होती है। हंड्रेड स्पीशीज ऑफ बेबिसिया हमारे को देखने को मिलता है जो कि डियर, माइस, हॉर्सेस, कैट्स और कैनाइंस को जो है अफेक्ट करता है। बेबियोसिस के बारे में आपको पूरी जानकारी दे दी है, सीडीवी के बारे में आपको पूरी जानकारी दे दी है। ये नोट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर से मिल जाएगा। पूरी जानकारी आपके पास है तो आपको मालूम पड़ जाएगा कि सीडीवी जो है डॉग्स, लायंस, टाइगर, सील्स बराबर है, बॉडी फ्लूइड्स, फीसिस बराबर है, respiratory, gastrointestinal, nervous system बराबर है। Therefore the answer should be D. इसी पॉइंट के ऊपर एक होमवर्क मैं आपको रिक्वेस्ट करके देना चाहूंगा। African swine fever, African swine fever के बारे में भी हमने कवरेज आपको करवा रखी है। आप ही के नोट्स के अंदर, जिज्ञासा के ही नोट्स के अंदर आपको अफ्रीकन स्वाइन फीवर के बारे में पूरी जानकारी मिलेगी। उसके बारे में आप जो है सारी चीज़ें कमेंट कर दीजिए रिवाइज करके, क्योंकि बहुत ज़्यादा खतरनाक बीमारी थी जिसकी वजह से जो हमारे पोल्ट्री फार्मर्स थे दुनिया के, उनका बहुत नुकसान हुआ। बहुत सारे पिग्स की जो है कलिंग हमारे को करने, करनी पड़ी। तो ये चीज़ के बारे में आप रिविजन कर लीजिए, और अगर कोई भी और अन्य एनिमल डिजीज़ के बारे में भी आप बात बताना चाहते हैं तो आप बता सकते हैं, क्योंकि एलिफेंट से रिलेटेड भी हमने बात कर रखी है। मुझे पूरे अच्छे तरीके से याद है, हर्पेस वायरस के बारे में हमने बात कर रखी थी। तो ये सारी चीज़ें जो हमने आपको कवर करवा रखी है उनको आप रिवाइज करिए और at least African swine fever के बारे में होमवर्क जरूर करिएगा। Moving ahead to question number three, Chattogram port के बारे में आपको इजी क्वेश्चन पूछा है, तुरंत आंसर आप कमेंट करने की पोजीशन के अंदर रहने चाहिए। चट्टोग्राम पोर्ट के बारे में दो स्टेटमेंट आपको दे रखे हैं, आपको बताना है कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है। ये लोकेटेड इन बांग्लादेश है, ये located along the banks of river Karnaphuli है। दोनों स्टेटमेंट से कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है ये आपको बताना है चट्टोग्राम पोर्ट के बारे में। जो भी आपका आंसर है उसको आप लॉक करेंगे और आंसर को कमेंट करेंगे। ऑब्वियस सी बात है, शायद आप बता देंगे कि चट्टोग्राम जो है चिट्टोगांग का नाम था, चिट्टोगांग बांग्लादेश के अंदर लोकेटेड है, उसके अंदर कोई विद्या नहीं है। डिसाइड ये करना है कि वो कर्नाफुली के अलोंग लोकेटेड है या नहीं है। इसी पॉइंट के ऊपर आपका डिसीजन मेकिंग काम आएगा। जो भी आपका आंसर उसको आप कमेंट करेंगे, आंसर आपके सामने रखना है। आंसर इस क्वेश्चन का है सी।
दोनों के दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रायल्स होने लग रहे हैं, एक्सपेरिमेंट्स चलने लग रहे हैं। फर्स्ट ट्रायल मूवमेंट हुआ है कंटेनर शिप का फ्रॉम कलकत्ता टू बांग्लादेश का चट्टोग्राम पोर्ट। बेसिकली हम करना ये चाहते हैं कि नॉर्थ ईस्ट पहुंचने के अंदर लैंड के जरिए काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है, काफ़ी धीरे काम होता है, इनएफिशिएंट काम होता है, पॉल्यूटिंग वाला काम रहता है। तो अगर पानी के रास्ते अगर हम चलना शुरू करें और नॉर्थ ईस्ट को है आसानी से पहुँच सके थ्रू बांग्लादेश, तो वो काम हमारे को करना चाहिए। तो वही चीज़ करी जाने लग रही है कि जो चिटगोंग का पोर्ट है या चट्टोग्राम का जो पोर्ट है उसको यूज़ करा जाने लग रहा है। तो चिटगोंग के पोर्ट को चट्टोग्राम कहा जाता है, जो कि मेन पोर्ट, प्रिंसिपल पोर्ट है पीपल्स रिपब्लिक ऑफ बांग्लादेश का, located on the right bank of the river Karnaphuli. Obvious सी बात है बे ऑफ बंगाल में ये ओपन अप होता है। कर्नाफुली के बारे में भी आपको डिटेल दे रखा है। ऑब्वियस सी बात है बेनिफिट टू इंडिया आपको मैंने समझा दिया है कि जो हमारा रूट है मेनलैंड को और नॉर्थ ईस्ट को कनेक्ट करने वाला वो छोटा करा जा सकता है अगर थोड़ा डिस्टेंस हम पानी के रास्ते कवर करें तो। बैकग्राउंड ये है कि हस, शेख हसीना जो बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर है, मोदी जी के साथ जब उनकी मीटिंग हुई थी अक्टूबर 2019 के अंदर, तब ये हमारा एक प्रकार से अग्रीमेंट हुआ था, अंडरस्टैंडिंग हुई थी कि हमारे को ये चीज़ को जो है ट्रायल करना है। Standard operating procedure for the use of Chattogram and Mongla port for movement of goods to and from India were concluded during this visit. तो ये दोनों पोर्ट्स के नाम आपको मालूम होने चाहिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये सारी चीज़ें हैं। हिंदू का शानदार आर्टिकल का लिंक आपके सामने दिया है। इस प्रकार का क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आए तो गलती से भी छोड़ के मत आइएगा, पूरे मार्क्स लेकर आइएगा। बांग्लादेश और कर्नाफुली दोनों को आप ध्यान में रखिएगा। मूविंग अहेड एंड मोंगला का भी नाम आप लोग ध्यान में रख लीजिएगा। एक आपको रिक्वेस्ट करके होमवर्क देना चाहूँगा कि जो कोलकाता का पोर्ट है और जो आपका मोंगला का पोर्ट है और जो आपका चट्टोग्राम का पोर्ट है, उसका जो ईस्ट टू वेस्ट अगर आप डिस्ट्रीब्यूशन लगाएं या वेस्ट टू ईस्ट डिस्ट्रीब्यूशन लगाएं और नॉर्थ टू साउथ डिस्ट्रीब्यूशन लगाए तो वो आप एक बार लगा के देख लीजिए, राइट। क्योंकि ये प्रकार से अगर पोर्ट्स के ऊपर इतना टाइट क्वेश्चन पूछा तो वो क्वेश्चन हमारे से होना चाहिए, सिंस तीनों पोर्ट बहुत ही नज़दीक के अंदर है। जैसे हमने कई बार बात करी है ईरान और पाकिस्तान के पोर्ट के बारे में, कल ही की जिज्ञासा में बात कर रहे थे शायद कि ग्वादर के बारे में बात करते हैं, फिर जो हमारा चाबहार है उसके बारे में बात करते हैं, तो ये सारी चीज़ों का लोकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आप इन पोर्ट्स को जो है थोड़ा सा east to west, west to east, north to south लगाकर देख लीजिए, आपको मालूम रहना चाहिए। Moving ahead to question number four. अभी ये क्वेश्चन थोड़ा सा इनोवेटिव प्रकार का क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को पढ़ने सिखाने के पहले मैं आपको एक मैसेज देना चाहता हूँ। मैसेज मेरा ये है कि देखिए आर्ट एंड कल्चर ज्योग्राफी के हिसाब से हम कई सारे मॉन्यूमेंट्स, कई सारे जो बोलते हैं ना फोर्ट्स और कई सारे इस प्रकार के टेम्पल्स एंड ये सारी चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं। कई बार उनके डिस्क्रिप्शन को भी हम पढ़ते हैं, लेकिन उस डिस्क्रिप्शन को हम लोग कई बार ध्यान से नहीं पढ़ते हैं। अगर एग्जाम के अंदर आपको डिफिकल्ट क्वेश्चन बना के दिया और कुछ चीज़ों को जो आम चीज़ें, कॉमन चीज़ें, उनका डिस्क्रिप्शन आपको दिया और आपको पूछा कि ये जो डिस्क्रिप्शन है ये किस चीज़ के बारे में बात कर रहा है, तो वो प्रकार की चीज़ को आपको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। नए प्रकार के बाउंसर क्वेश्चन को आप इमेजिन करना शुरू करिए, क्योंकि अगर एग्जाम में आए तो आपको उसको फायदा हो सकता है। तो ये नया प्रकार का क्वेश्चन हमने आपके सामने रखा है कि this is the oldest fort of Junagadh, जो कि गिरनार हिल्स के अंदर लोकेटेड है। इसको बिल्ड करा था ग्रह रिपु ऑफ चुदासामा डायनेस्टी ने। यहीं पर जामा मस्जिद, आदि काडी वाव, बुद्धिस्ट केव्स एंड नवघव Navghan Kuvo are the famous tourist destinations located है। कौन से फोर्ट की हम बात करने लग रहे हैं? ऊपरकोट, भांगघर, दौलताबाद, प्रतापगढ़, चार फोर्ट के नाम आपके सामने दे रखे हैं। यदि आपने आज आजकल का न्यूज़पेपर पढ़ रखा है तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा ईजी है। जूनागढ़ में कौन सा फोर्ट लोकेटेड है, उसमें से आपको अगर आपने लगाया है तो आपको ये आंसर आ सकता है। आंसर आपके सामने रखता हूँ। आंसर इस क्वेश्चन का है ऊपरकोट। ये जो मैंने आपके सामने क्वेश्चन रखा है इसको आप एक प्रकार से मॉडल इनोवेटिव क्वेश्चन मान सकते हैं। और इस प्रकार के जब आप आर्ट एंड कल्चर की चीज़ें पढ़ते हैं तो आप चीज़ों को अप्रिशिएट करिए, उसके जो फीचर्स है, उसके जो स्पेशल पॉइंट्स है कोई भी मॉन्यूमेंट के, उसको आप खास ध्यान में रखिए, क्योंकि अगर आपको वो डिस्क्रिप्शन बेसिस के ऊपर क्वेश्चन पूछा तो फिर वो आपसे होना चाहिए। विजय रूपानी साहब जो कि चीफ मिनिस्टर है गुजरात के, उन्होंने रिस्टोरेशन, डेवलपमेंट एंड कंजर्वेशन का काम on the historic Uparkot fort जो है उन्होंने अंडरटेक करवाना शुरू करा है, काम करवाना शुरू करा है। ठीक है, तो प्रोजेक्ट को जो है अठारह महीने के अंदर कंप्लीट करा जाएगा, फोर्ट को जो है रिस्टोर करा जाएगा, उसकी अपकीपिंग के ऊपर काम करा जाएगा। गिरनार हिल्स के फुट हिल्स में ये लोकेटेड है। मौर्यन एम्पायर के टाइम्स का ये फोर्ट है। गुप्ता पीरियड के टाइम पे भी इसको यूज़ करा जाने लग रहा था, ग्रेजुअली फिर इसका जो है यूज़ खत्म हो गया। जो चुदासामा रूलर ग्रह रिपु है, clear the old citadel free from jungle, जो एविडेंस हमारे पास मिला है हेमचंद्र की दिव्यश्रेय दिव्यश्रेय के अंदर, it can be concluded that that Graha Ripu laid the foundations of the citadel as it now exists. ये ओल्डेस्ट पार्ट ऑफ जूनागढ़ है, 2300 साल पुराना ये फोर्ट है, दो बीस मीटर तक की हाई इसके अंदर वॉल्स है, कई सारे फीचर्स आपको इसके अंदर देखने को मिलेंगे। आप सोच सकते हैं कि कितना ज़्यादा वो टाइम का इंजीनियरिंग मार्वल ये होगा, कितना बड़ा ये इंजीनियरिंग का अचीवमेंट होगा कि इतना बड़ा फोर्ट, इतना पुराना फोर्ट जो कि आज भी खड़ा है। कई प्रकार के मॉन्यूमेंट्स, कई प्रकार के टेम्पल्स, कई प्रकार के जो स्ट्रक्चर्स है वो हमारे को इसके अंदर देखने को मिलते हैं। गणेश, हनुमान, शक्ति के मंदिर हमारे को देखने को मिलते हैं। Close by are two medieval cannons name Neelam and Manek. ठीक है, तो ये ये प्रकार की कैनन्स यहाँ पर देखने को हमारे को मिलती है। जामा मस्जिद, आदि काडी व Buddhist caves as well as Navghan Kuvo हमारे को यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। इंडियन एक्सप्रेस का ये इंपॉर्टेंट लिंक है जिसके बेसिस के ऊपर हमने आपको ये क्वेश्चन बनाकर दिया है। Answer to this question is Uparkot. Moving ahead to question number five, India Israel cyber security agreement के बारे में आपको बात करनी है। दो स्टेटमेंट आपको ये दे रहे हैं इस अग्रीमेंट के बारे में, आपको बताना है कि कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है। It is the first of its kind agreement signed by India in the field of cyber security with a foreign country. The agreements designates Ministry of Science and Technology as the nodal agency. India Israel cyber security agreement का डिटेल निकाल कर आपको दिया है, दो स्टेटमेंट दे रखे हैं। अब आपको बहुत आसान लग सकता है ये क्वेश्चन, लेकिन आपको लॉजिकली सोचना पड़ेगा। क्या ये first of its kind agreement है, क्या ये इंडिया और इसराइल के बीच में ही साइबर सिक्योरिटी का अग्रीमेंट है, या फिर इंडिया ने इस प्रकार के अग्रीमेंट अन्य कंट्री जैसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के साथ भी साइन कर रखे हैं, ये आपको डिसाइड करना है। This agreement designates Ministry of Science and Technology as the nodal agency. क्या Ministry of Science and Technology इसकी नोडल एजेंसी है या फिर कोई और ऑर्गेनाइजेशन, कोई और एजेंसी इसकी नोडल एजेंसी होनी चाहिए? क्या बोलता है आपका दिमाग? साइबर सिक्योरिटी के बारे में जब बात करते हैं तो कौन सी एजेंसी का नाम आप सबसे ज्यादा पढ़ते हैं? क्या वो एजेंसी इसकी नोडल एजेंसी होनी चाहिए या फिर Ministry of Science and Technology इसकी नोडल मिनिस्ट्री होनी चाहिए? वो आपको डिसाइड करना है।
जो भी आपका आंसर उसको आप लॉक करेंगे, आंसर आपके सामने रखता हूं। आंसर इस क्वेश्चन का है डी, दोनों के दोनों स्टेटमेंट्स गलत है। दोनों स्टेटमेंट्स इसीलिए गलत है क्योंकि हाँ, इंडिया इसराइल ने साइन करा है agreement to expand cooperation in cyber security, लेकिन एटलीस्ट एक कंट्री का नाम मैं अगर आपको बोलूँ तो 2018 के अंदर हमने यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के साथ या उसके पहले से साइबर सिक्योरिटी के ऊपर काम करना शुरू कर रखा है। जी हाँ, बिल्कुल सही बात है कि हम डायलॉग रख रहे हैं, कैपेसिटी बिल्डिंग कर रहे हैं, एक्सचेंज ऑफ बेस्ट प्रैक्टिसेस कर रहे हैं in the field and facilitate regular exchange करवाना चाहते हैं ताकि साइबर सिक्योरिटी के अंदर दोनों इसराइल और इंडिया एक दूसरे की मदद कर सकें। But this is not the only और this is not the first ever, इसके पहले भी हमने कर रखे हैं। उसके अलावा अगर मैं आपको बात करूँ तो यहाँ पर जो हमारी India computer emergency response team यानी कि सर्टिन जो है, जो कि यूनिट ऑफ माइटी है, उसने इसराइल की नेशनल साइबर डायरेक्टरेट INCD के साथ जो है ये एमओयू को साइन करा है। तो इसमें ministry of science and technology का कोई लेना देना नहीं है। ऑपरेशनल कोऑपरेशन दोनों साइड्स के बीच में बढ़ेगी, काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेशन एक दूसरे के साथ हम लोग शेयर कर पाएंगे, वल्नरेबिलिटी से एक दूसरे को प्रोटेक्ट कर पाएंगे, साइबर अटैक्स को जो है थ्वार्ट कर पाएंगे, हरा पाएंगे, इस प्रकार से अच्छा काम कर पाएंगे। तो CERT-In is the important agency in this particular question. इसी से रिलेटेड आप एक होमवर्क ले लीजिए कि सर्टिन क्या है, क्यों है, कब एस्टेब्लिश हुआ था, क्या काम करता है, क्या काम नहीं करता है, सारा का सारा बायोडेटा सर्टिन का आप पढ़ लीजिए और चार पाँच छः पॉइंट सर्टिन के बारे में निकाल के ज़रूर से कमेंट कर दीजिएगा। हिंदू का ये इंपॉर्टेंट लिंक आपके सामने रखा है, क्वेश्चन आपके सामने रखा है, दोनों स्टेटमेंट गलत है इसीलिए आंसर आपका बन जाता है डी, और ऐसा एग्जाम के अंदर होता है, इसीलिए इस प्रकार के क्वेश्चन को टैकल करना आपको आना चाहिए। अब आ गया समय अच्छी बात करने का और एक अच्छी स्टोरी हमने आपके सामने रखी है। एडवर्सिटी एक लाइफ का पार्ट हो सकती है, हम किस माहौल के अंदर पैदा होते हैं वो हमारे कंट्रोल के अंदर नहीं होता है। तो जिस भी माहौल में हम हो उस माहौल की एडवर्सिटी को हम जो अगर चैलेंज बनाएं और उस चैलेंज को ओवरकम करने की कोशिश करें तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने उन चैलेंजेस को ओवरकम करा है, तो हम भी कर सकते हैं। ये विश्वास रखना बहुत ज़रूरी है। ये जो कहानी है ये धनराज पिल्लई की कहानी है। धनराज पिल्लई एक काफ़ी मॉडेस्ट तमिल फैमिली के अंदर बॉर्न हुए थे, काफ़ी एडवर्सिटीज़ उन्होंने फेस करी थी अर्ली लाइफ के अंदर। उनके पास इतना कम पैसा रहा करता था कि वो जो है बेयरफुट हॉकी खेला करते थे, टूटी हुई छड़ियों से जो है हॉकी खेला करते थे। लेकिन ये सारी चीज़ के बावजूद उन्होंने अपने आप को राइज करा, उन्होंने अपने स्टेचर को बढ़ाया, उन्होंने अपनी स्किल्स एबिलिटीज़ को डेवलप करा और क्या उन्होंने जो अल्टीमेटली मुकाम हासिल करा है उसके बारे में मुझे बताने की आपको ज़रूरत नहीं है। चार ओलंपिक, चार वर्ल्ड कप, चार चैंपियंस ट्रॉफी, चार एशियन गेम्स उन्होंने खेले हैं। वर्ल्ड इलेवन के अंदर वो इंक्लूडेड थे। जब वो सिडनी के अंदर वर्ल्ड कप के अंदर पार्टिसिपेट करें 1994 के अंदर, तो उनकी जादूगरी को देखकर जो वहाँ की जनता थी वो कंप्लीटली मेजमराइज रह गई थी। इतना महान व्यक्ति के बारे में हम आपको बता रहे हैं। इस व्यक्ति की आज भी एक खूबी है, आज भी एक खास बात है कि he is willing to help out poor players with shoes and sticks, क्योंकि उसको अपना टाइम याद है। तो अपना टाइम याद रखना बहुत ज़रूरी है और चैलेंजेस के सामने, एडवर्सिटी के सामने झुकना नहीं ज़रूरी है और आगे बढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी चाहिए। धनराज पिल्लई की अच्छी कहानी के साथ हम हमारे लेक्चर को आज ख़त्म करना चाहेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको मज़ा आ रहा है लर्निंग के अंदर, और मज़ा आ रहा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। आपने हमारे साथ पढ़ा उसके लिए thank you very much, all the very best, जय हिंद।